हेलो भाई, मैं अंकित। मेरे को लगता था ना भाई कि एस पी वन सिक्सटी जो हाल फिलहाल में लॉन्च हुई है वो फ्लॉप हो जाएगी भाई, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है भाई। वो गाड़ी अपना असली रंग अब दिखाना शुरू कर चुकी है। मैं ये सब क्या बोल रहा हूँ वो तो आपको वीडियो देखने के बाद ही पता चलेगा। आज अपन इस वीडियो में डेढ़ सौ सीसी से लेकर दो सौ सीसी सेगमेंट की दस सबसे ज़्यादा बिकने वाली बाइक्स के बारे में जानेंगे। मज़ा भरपूर आने वाला है भाई, वीडियो को स्किप मत करना, एंड तक देखना। पिछले महीने से भी कंपेयर करेंगे, साथ ही उनका लेटेस्ट on road price भी जानेंगे, power, torque, mileage, curve weight, colour option, top speed, हर चीज़ के बारे में जानेंगे भाई। अगेन बोलना चाहूंगा, स्किप मत करना, एंड तक देखना। टेंथ नंबर पे आइए के टी एम की 200 सीरीज। यहाँ पे अपने को ड्यूक आरसी दोनों मिलता है भाई। दोनों कंबाइन तैंतीस सौ इक्यानवे यूनिट बिकी अक्टूबर में, जबकि सितंबर में इकतीस सौ बारह यूनिट बिकी थी। लगभग दो सौ उनासी गाड़ियाँ ज़्यादा बिकी है पिछले महीने के मुकाबले इस महीने के टी एम टू हंड्रेड की, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। के टी एम का इज्जत यही दोनों गाड़ियाँ बचाती है भाई, नहीं तो बाकी सारी गाड़ियों के सेल्स में उतना जान नहीं रहता है। अगर आप आरसी वाला मॉडल लेना चाहते हो 200 में तो दो लाख पैंतालीस हज़ार नौ सौ उनचास रुपये आपको देना पड़ेगा अपने आप बिहार सासाराम के ऑन रोड के हिसाब से। पावर वगैरह उसमें मिलता है चौबीस पॉइंट छः बी एच पी का, उन्नीस पॉइंट दो एन एम का टॉर्क मिलता है, पैंतीस के एम पी एल का माइलेज मिल जाता है, एक सौ साठ के जी का कर्वेट मिल जाता है, तीन कलर ऑप्शन मिल जाते हैं, बाकी एक सौ चालीस के एम पी एच का टॉप स्पीड मिल जाता है। बाकी नाइन्थ नंबर पे आइए हॉर्नेट। ये भाई जब से ओ बी डी टू के साथ लॉन्च हुई है ना, तहलका सा मचा रखा है। पहले भाई मेरे को याद है दो तीन सौ भी नहीं बिका करती थी, लेकिन आजकल देखो छत्तीस सौ पचास यूनिट बिकी अक्टूबर में, जबकि सितंबर में इससे ज़्यादा ही था, अड़तीस सौ बावन यूनिट, मतलब दो सौ दो गाड़ियाँ कम बिकी है पिछले महीने के मुकाबले इस महीने हॉर्नेट की। एक लाख बासठ हज़ार दो सौ छियासी रुपये से मिलना शुरू हो जाती है हॉर्नेट अपने को। पावर वगैरह मिलता है सत्रह पॉइंट जीरो तीन बी एच पी का, टॉर्क मिलता है सोलह पॉइंट एक एन एम का, पैंतालीस के एम पी एल का माइलेज, इसके अलावा एक सौ बयालीस के जी का कर्वेट, नौ कलर ऑप्शन, बाकी एक सौ तीस के एम पी एच का टॉप स्पीड मिल जाता है अपने को हॉर्नेट में। बाकी एट्थ नंबर पे आइए हीरो की एक्सट्रीम सीरीज। यहाँ पे दो प्रोडक्ट मिलते हैं, 160 और 200, दोनों कंबाइन चौवालीस सौ इकसठ यूनिट बिकी है अक्टूबर में, जबकि सितंबर में बत्तीस सौ नब्बे यूनिट बिकी थी, मतलब ग्यारह सौ इकहत्तर गाड़ियाँ ज़्यादा बिकी है पिछले महीने के मुकाबले इस महीने, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। हीरो मोटोकॉर्प वालों का भी मौज है यार, मतलब ये दोनों गाड़ियाँ भाई उतना डिमांड नहीं रहता इंडियन मार्केट में, लेकिन अच्छा सेल हुआ है अक्टूबर में। एक लाख अड़सठ हज़ार चार सौ सत्रह रुपये से मिलना शुरू हो जाती है 200 वाला मॉडल, जिसका पूरा नाम है एक्सट्रीम टू हंड्रेड एस है। पावर अगर उसमें मिलता है eighteen point eight B H P का, टॉर्क मिलता है सत्रह पॉइंट पैंतीस एन एम का, चालीस के एम पी एल का माइलेज, एक सौ पचपन के जी का कर्व वेट, इसके अलावा तीन कलर ऑप्शन, बाकी एक सौ बीस के एम पी एच का टॉप स्पीड मिल जाता है। बाकी सेवन्थ नंबर पे आइए एस पी वन सिक्सटी, जिसका स्टार्टिंग में बात कर रहे थे। अक्टूबर के महीने में इसकी आठ हज़ार चौदह यूनिट बिकी है, जबकि सितंबर में चौहत्तर सौ तेईस यूनिट मात्र बिकी थी। देख रहे हो पाँच सौ इक्यानवे गाड़ियों का इंप्रूवमेंट है। मेरे को लग रहा था ना कि नई नई लॉन्च हुई है सितंबर में, बिक गई है चौहत्तर सौ तेईस यूनिट, अब नहीं बिक पाएगी। लेकिन उल्टा ही हो गया भाई, ये तो और इम्प्रूवमेंट कर रही है दिन पर दिन है। अब मेरे को लगता है ये भाई अपना रंग दिखाएगी आगे चल के देखना, क्योंकि होंडा की ये प्रोडक्ट है ना भाई, और ऊपर से एसपी नाम है, तो हल्का मचाएगी मेरे को ऐसा लगता है। आपको क्या लगता है मुझे कमेंट में बताना। हल्के में लेना इस गाड़ी को बेवकूफ़ी है। एक लाख इकतालीस हज़ार एक सौ अट्ठारह रुपये से मिलना ये गाड़ी शुरू हो जाती है। तेरह पॉइंट सत्ताईस बी एच पी का पावर, चौदह पॉइंट अंठावन एन एम का टॉर्क, पचास के एम पी एल का माइलेज, एक सौ उनचालीस के जी का कर्वेट, छः कलर ऑप्शन, बाकी एक सौ दस के एम पी एच का टॉप स्पीड इसमें मिल जाता है। बात करें अगली गाड़ी की तो वो आई है भाई सिक्स्थ नंबर पे एम टी फिफ्टीन। भाई इतनी खतरनाक ये गाड़ी लगती है ना, मज़ा सा आ जाता है भाई देखने में। अक्टूबर में इसकी सत्तासी सौ छत्तीस यूनिट बिकी है, जबकि सितंबर में छियासी सौ इक्यानवे यूनिट बिकी थी। पैंतालीस गाड़ियाँ ज़्यादा बिकी है पिछले महीने के मुकाबले इस महीने एम टी फिफ्टीन की। ये गाड़ी एक लाख छियानवे हज़ार आठ सौ छब्बीस रुपये से मिलना शुरू हो जाती है, मतलब मोटा मोटी आप दो लाख रुपये रख लो भाई इसका प्राइस है। Eighteen point one B H P का power, fourteen point one N M का टॉर्क, फोर्टी एट के एम पी एल का माइलेज, एक सौ इकतालीस के जी का कर्वेट, सात कलर ऑप्शन, बाकी एक सौ तीस के एम पी एच का टॉप स्पीड इसमें मिल जाता है। बाकी फिफ्थ नंबर पे आइए इसी की बड़ी बहन आर वन फाइव है, बारह हज़ार नौ सौ चौंसठ यूनिट बिकी है इसकी, जबकि सितंबर में ग्यारह हज़ार एक सौ इकतीस यूनिट बिकी थी मात्र, मतलब अट्ठारह सौ तैंतीस गाड़ियाँ ज़्यादा बिकी है पिछले महीने के मुकाबले इस महीने आर वन फाइव की। ये गाड़ी आपकी दो लाख बारह हज़ार एक सौ इकतालीस रुपये से मिलना शुरू हो जाती है। इसमें भी पावर उसी के अराउंड मिलता है भाई एम टी फिफ्टीन जैसा ही, eighteen point one B H P और फोर्टीन पॉइंट दो एन एम का टॉर्क है, पैंतालीस के एम पी एल का माइलेज, एक सौ इकतालीस के जी का कर्व वेट है, पाँच कलर ऑप्शन, बाकी एक सौ चालीस के एम पी एच का टॉप स्पीड मिल जाता है। बाकी फोर्थ नंबर पे आई है यूनिकॉर्न, सोलह हज़ार चार सौ चार यूनिट बिकी है इसकी, जबकि सितंबर में पच्चीस हज़ार पाँच सौ चौदह यूनिट बिकी थी, मतलब भाई इक्यानवे सौ दस गाड़ियाँ कम बिकी है यूनिकॉर्न की। भाई यूनिकॉर्न के सेल्स में गिरावट है यार, ये हजम नहीं हो रहा भाई, ये तो किंग गाड़ी है भाई। लगता है लोग बाग यूनिकॉर्न को छोड़ के एस पी वन सिक्सटी को ही ले रहे हैं यहाँ पे, तभी इसके सेल्स में गिरावट हुआ है। नहीं तो भाई ये गाड़ी पच्चीस तीस हज़ार यूनिट यूं ही बिक जाया करती है, कितना भी मार्केट ख़राब रहे बढ़िया रहे, इसको उससे फ़र्क नहीं पड़ता। ये गाड़ी एक लाख इकतीस हज़ार छः सौ पचासी रुपये से मिलना शुरू हो जाती है। बारह पॉइंट तिहत्तर बी एच पी का पावर, चौदह एन एम का टॉर्क, पचास के एम पी एल का माइलेज, एक सौ चालीस के जी का कर्वेट, चार कलर ऑप्शन, बाकी एक सौ छः के एम पी एच का टॉप स्पीड मिल जाता है। बाकी थर्ड नंबर पे आइए एफ जी सीरीज, यहाँ पर अपने को F G S, F G X दोनों मिलता है। दोनों कंबाइन अट्ठारह हज़ार यूनिट पूरे बिकी है भाई अक्टूबर में, पूरे अट्ठारह हज़ार, जबकि सितंबर में चौदह हज़ार आठ सौ बहत्तर यूनिट बिकी थी। इकतीस सौ अट्ठाईस गाड़ियाँ ज़्यादा बिकी है पिछले महीने के मुकाबले इस महीने एफ जी सीरीज की। ये गाड़ी एक लाख पचास हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये से मिलना शुरू हो जाती है, जिसका आप वीडियो देख रहे हो। बारह पॉइंट दो बी एच पी का पावर, तेरह पॉइंट तीन एन एम का टॉर्क, फोर्टी नाइन के एम पी एल का माइलेज, एक सौ छत्तीस के जी का कर्वेट, पाँच कलर ऑप्शन, बाकी एक सौ पंद्रह के एम पी एच का टॉप स्पीड मिल जाता है।
बाकी सेकंड नंबर पे आई है हमेशा की तरह अपाची सीरीज। इसकी तीन तीन लाख बोलने वाला था भाई, नहीं भाई तीन लाख नहीं बिकी है, मात्र उनचालीस हज़ार एक सौ सत्तासी यूनिट बिकी है, जबकि सितंबर में छब्बीस हज़ार सात सौ चौहत्तर यूनिट बिकी थी, बारह हज़ार चार सौ तेरह गाड़ियाँ कम नहीं ज़्यादा बिकी अपाची सीरीज की, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। अपाची भाई एक ज़माने में साठ सत्तर हज़ार यूनिट यूँ ही बिक जाया करती थी, लेकिन आजकल देखो भाई मतलब क्या बिक रही है यार, चालीस हज़ार का भी आंकड़ा पार नहीं कर पा रही है। खैर अपाची में अगर आप वन सिक्सटी फोर बी वाला मॉडल लेते हो तो एक लाख अड़तालीस हज़ार एक सौ तैंतालीस रुपये से मिलना शुरू हो जाती है। पावर वगैरह मिलता है सत्रह पॉइंट इकतीस बी एच पी का, टॉर्क मिलता है चौदह पॉइंट तिहत्तर एन एम का, इकतालीस के एम पी एल का माइलेज, एक सौ चौवालीस के जी का कर्व वेट, बारह लीटर का फ्यूल टैंक, बाकी एक सौ चौदह के एम पी एच का टॉप स्पीड मिल जाता है। बाकी नंबर वन पे आइए हमेशा की तरह पल्सर सीरीज। भाई पल्सर का कोई तोड़ नहीं है। अक्टूबर में संतावन हज़ार एक सौ अट्ठारह यूनिट बिकी है, जबकि सितंबर में छियालीस हज़ार आठ सौ अट्ठासी यूनिट बिकी थी। दस हज़ार तीन सौ दस गाड़ियाँ ज़्यादा बिकी है पिछले महीने के मुकाबले इस महीने पल्सर सीरीज की, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। अगर आप पल्सर में एन वन सिक्सटी को लेना चाहते हो तो लगभग आपको एक लाख तिरपन हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस रुपये देना पड़ेगा बजाज वालों को। पावर वगैरह उसमें मिलता है पंद्रह पॉइंट अड़सठ बी एच पी का, टॉर्क मिलता है चौदह पॉइंट पैंसठ एन एम का, माइलेज मिलता है अपने को पैंतालीस के एम पी एल का, बाकी एक सौ चौवन के जी का कर्व वेट, चौदह लीटर का फ्यूल टैंक, बाकी एक सौ बीस के एम पी एच का टॉप स्पीड मिल जाता है। आपको थोड़ा सा ज्ञान भी दे देता हूँ, पल्सर की जगह पहले अपाची आया करती थी, बहुत पहले, एक दो साल पहले, लेकिन आजकल देखो भाई अपाची का बिल्कुल ही डिमांड खत्म हो चुका है। खैर यहाँ पे हम सभी ने भाई डेढ़ सौ सीसी से लेके दो सौ सीसी सेगमेंट की दस सबसे ज़्यादा बिकने वाली गाड़ियों के बारे में जान लिया। अगर आपको कुछ कहना है एस पी वन सिक्सटी के बारे में तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, थैंक यू सो मच भाई, दिल से जय हिंद।